इससे पहले तूने तीन अभिक्रिया का टाइप पढ़ चुका है और वो तुम्हारा था संयोजन, वियोजन और एक विस्थापन, और ये आखिरी तुम्हारा अपचयन एवं सॉरी उपचयन एवं अपचयन अभिक्रिया, ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन अभिक्रिया, या इसका एक नाम और होता है और वो होता है, हम लिख दे रहे हैं ऑक्सीडेशन मतलब ऑक्सीकरण, और इस रिडक्शन का अर्थ होता है अपचयन यानी अवकरण, अवकरण, ठीक है। तो इसमें ज्यादातर यूज होने वाला जो वर्ड है वो वर्ड है ऑक्सीकरण और अपचयन। ये वर्ड तुमको ज्यादातर सुनने को मिलता है ये, तो इससे मतलब नहीं है कि तुमको सुनने के लिए मिल क्या रहा है, हमको मतलब इससे है कि तुमको ये वाली बात समझ में आ रहा है कि नहीं, तुम्हें ये बात समझ में आ रहा है या नहीं। अगर ये आ रहा है तो बेस्ट होगा। अरे उस नाम में क्या रखा है, काम देखो ना, नाम से क्या है, चाहे अपचयन बोलो अवकरण बोलो, उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो इसको समझने के लिए हम सबसे पहले इसको देखते हैं और एक तरफ हम बनाते हैं ऑक्सीकरण और एक तरफ अवकरण। ऑक्सीडेशन, देखो अगर इसको ऑक्सीडेशन का अगर तुम थोड़ा सा संधि विच्छेद करने की कोशिश करो तो तुमको मिलेगा ऑक्सीडेशन का अर्थ होता है ऑक्सीडेशन मतलब जिसमें ऑक्सीजन का एडिशन हो, ठीक है। ऑक्सीडेशन का अगर हम कह रहे हैं तो जिसमें ऑक्सीजन का एडिशन हो वो तुम्हारा ऑक्सीडेशन होता है। मतलब कि अगर किसी भी अभिक्रिया में ऑक्सीजन का संयोग हो रहा है, ठीक है, ऑक्सीजन का संयोग हो रहा है, इसका मतलब कि वो ऑक्सीकरण हो रहा है। जैसे एक एग्जांपल से अगर हम यहाँ समझें तो <clears throat> जिसमें, जिसमें ऑक्सीजन, ऑक्सीजन में O2 का संयोग हो, ठीक है। दूसरी बात कि जैसे ही ऑक्सीजन का संयोग होगा तो हाइड्रोजन का वियोग होता है। तो हम लिख सकते हैं कि H का वियोग हो, ये बात तुमको याद रखनी है, अगर इतना याद है तो तुम ये बात इजीली समझ जाओगे। इस चीज को तुम आसानी से समझ सकते हो कि ऑक्सीकरण का अर्थ होता है कि जिसमें ऑक्सीजन का संयोग हो और हाइड्रोजन का वियोग हो, और जस्ट इसका उल्टा होता है अवकरण। जस्ट इसका उल्टा होता है अवकरण। जैसे यहां देखो, अवकरण में क्या है कि यहां ऑक्सीजन का संयोग हो रहा है, यहां ऑक्सीजन का वियोग होगा, O2 का वियोग। वियोग का अर्थ होता है कि किसी में से हट जाना, किसी में से हट जाना। जाहिर सी बात है कि अगर ऑक्सीजन किसी में जाकर के सटेगा तो कहीं ना कहीं से हटेगा, कहीं ना कहीं से हटेगा। दूसरी बात कि H का वियोग हो किसमें, ऑक्सीकरण में, तो अवकरण में क्या होगा, संयोग होगा। H का संयोग, संयोग। जैसे एक एग्जांपल से हम समझाते हैं तुमको, जैसे यहां पास मान लो <clears throat> कि एक एग्जांपल हम लेते हैं कॉपर का, Cu plus O two. देखो यहां अगर तुम देखो तो यहां कॉपर है और यहां क्या है, ऑक्सीजन। अब यहां तुम देखो तो हम कह सकते हैं कि जब रिएक्शन करेगा तो ये हमारा बनाएगा copper oxide, copper oxide, CuO, copper oxide. तो यहां पर तुम देखो तो कह सकते हैं हम कि इस कॉपर के साथ, इस कॉपर के साथ O2 का क्या हो रहा है, संयोग हो रहा है, O2 का संयोग। तो यहां से तुम देखो तो जिसमें ऑक्सीजन का संयोग होता है वो क्या कहलाता है, ऑक्सीकरण। तो यहां पर कॉपर में ऑक्सीजन का क्या हो रहा है, संयोग हो रहा है, मतलब जुट रहा है कॉपर के साथ। तो अगर ये कॉपर के साथ जुट रहा है तो हम कह सकते हैं कि यहां पास इस कॉपर का, कॉपर ऑक्साइड में क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है, ऑक्सीकरण। ठीक है। अब यहां एक चीज तुम गौर करो तो देखो यहां पास हाइट ऑक्सीजन जो है वो दो है, ऑक्सीजन यहाँ कितनी है, दो है। तो अगर दो ऑक्सीजन है तो एक ही ऑक्सीजन यहां से निकाल कर इसके साथ अटैच किया है, तो एक ऑक्सीजन तो हमको बचेगा। तो हम यहां से कह सकते हैं कि इस ऑक्सीजन से एक ऑक्सीजन का क्या हो रहा है, वियोग हो रहा है, क्या हो रहा है? वियोग हो रहा है। तो यहाँ से तुम देखो तो इसमें से जो दो गो ऑक्सीजन था, उस दो ऑक्सीजन में से एक ऑक्सीजन का क्या हो गया? वियोग हो रहा है। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि O2, इस O2 में से O का O का वियोग। अब यहाँ पढ़ो कि जिसमें ऑक्सीजन का वियोग होता है वो तुमको क्या कहलाता है? अवकरण। और अवकरण को ही अपनी लैंग्वेज में या तुम चाहो तो डेली भाषा के यूजेज के तौर पे अपचयन बोल सकते हो। तो यहाँ पर इस ऑक्सीजन का क्या हो रहा है? अपचयन, अपचयन, अपचयन। अब इस कि जहाँ ऑक्सीकरण होता है वहाँ तुमको क्या हो रहा है? अपचयन हो रहा है, अपचयन हो रहा है। मतलब कि ये दोनों अभिक्रियाएँ साथ साथ होने वाली अभिक्रिया है, दोनों के दोनों साथ साथ होने वाली है। तो अगर वैसी अभिक्रिया जो साथ साथ हो, एक साथ हो, तो ऐसी अभिक्रिया का नाम होता है Redox अभिक्रिया, Redox reaction. ठीक है, तो यहाँ से तुमको एक सवाल ये पूछ सकता है कि अपचयन एवं उपचयन अभिक्रिया को, अपचयन एवं उपचयन अभिक्रिया को Redox अभिक्रिया क्यों कहते हैं? तो उसका कारण क्या हो गया कि अपचयन एवं उपचयन अभिक्रिया साथ साथ होने वाला अभिक्रिया है, जिस वजह से इसे Redox अभिक्रिया बोला जाता है। और Redox का मतलब होता है अपउपचय अभिक्रिया, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? अपउपचयन अभिक्रिया। तो उस वर्ड से अच्छा है कि Redox ही तुम याद रखो। अब यहाँ तुम समझो, एक चीज और एग्जांपल से और समझ लेते हैं हम लोग कि, <clears throat> कि एक एग्जांपल और ले लो। जैसे मान लो कि एग्जांपल नंबर फर्स्ट हो गया, एग्जांपल नंबर हम सेकंड देखते हैं, मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन। यहाँ से और क्लियर होगा। ये हमारे पास दो एलिमेंट्स है, एक मैग्नीशियम है और एक ऑक्सीजन है। तो यहाँ तुम देखो तो ये जैसे ही रिएक्शन करेगा तो ये बनाएगा मैग्नीशियम ऑक्साइड। इसकी बैलेंस पे मत जाओ, बैलेंस पे नहीं जाओ, बैलेंस कोई जरूरी नहीं है, वो बाद में हम लोग कर लेंगे, पहले इसको सीख लेते हैं। तो यहाँ मैग्नीशियम ने रिएक्शन किया ऑक्सीजन के साथ और ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके क्या बनाया? मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो यहाँ भी तुम देख सकते हो तो ये मैग्नीशियम के साथ, इस मैग्नीशियम के साथ संयोग हो रहा है किसका? ऑक्सीजन का। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि ये ऑक्सीजन का संयोग है, ऑक्सीजन का संयोग।
और जिसमें ऑक्सीजन का संयोग होता है उसे क्या बोलते हैं? ऑक्सीकरण। तो यहाँ पास मैग्नीशियम का क्या हो रहा है? ऑक्सीकरण हो रहा है, ऑक्सीकरण किसमें? देखो यहाँ पास ऑक्सीकरण का स्पेलिंग गलत लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ तुम देखो तो इस मैग्नीशियम का मैग्नीशियम ऑक्साइड में क्या हो रहा है? अवकरण हो रहा है। मतलब यहाँ एक लाइन अगर हम लिखना चाहें तो लिख सकते हैं इस चीज को। देखो यहाँ लिख रहे हैं हम कि यहाँ कॉपर को आगे ले लेते हैं, कॉपर का कॉपर ऑक्साइड में क्या हो रहा है? ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण। और जबकि यहाँ ऑक्सीजन का देखो O2 का, O2 का और एक किसमें अवकरण हो रहा है? तो O2 में। तो O2 के यहाँ क्या हो रहा है? O2 का अवकरण मतलब कि अपचयन हो रहा है, अपचयन, अपचयन। इस तरह से इसमें भी तुम देख सकते हो कि यहाँ मैग्नीशियम का ये फर्स्ट के लिए और ये सेकंड, मैग्नीशियम का Mg का ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण MgO में, MgO में हो रहा है। और जबकि यहां पास देखो तो इस O2 का क्या हो रहा है? वियोग, सॉरी O2 का वियोग हो रहा है, मतलब कि अवकरण हो रहा है। तो यहां हम लिख सकते हैं कि O2 का अपचयन हो रहा है, अपचयन, अपचयन। ये दोनों अभिक्रिया साथ साथ होने वाली है, मतलब कि ये दोनों साहब दो जिस्म है, एक जान है। नहीं बोलता है जिए मरेंगे साथ, दुनिया याद करेगी। तो बात तो सही है, दोनों कसम खाया है और यही कसम की वजह से इसका नाम पड़ गया Redox अभिक्रिया। Redox अभिक्रिया गाना भी गाता है ना, केमिस्ट्री पे गाता है। देखो ना, बेचारा कहता है कि जहां ऑक्सीकरण होगा वहां अवकरण होगा ही होगा, तू मरेगा तो हम ही मर जाएंगे, <laughs> ये कहता है। और इसी वजह से इसका नाम पड़ गया Redox अभिक्रिया। आज भी लैला मजनू फेमस है, नहीं तो वो बड़ा अच्छा काम किया था। ये लैला है, ये मजनू है, दोनों जी मर रहा है। इसी वजह से देखो फेमस हो गया Redox अभिक्रिया के नाम से, Redox अभिक्रिया के नाम से। तो अगर Redox अभिक्रिया के नाम से फेमस है तो क्या दिक्कत है, हम लोग भी बोल सकते हैं नहीं। तो ये दो जिस्म है लेकिन जान इसका देखो एक ही है, ये मारा तो ये भी गया, जुड़ा हुआ है दोनों। तो यहाँ से अगर देखो तो इसको और थोड़ा सा सजाओ तो हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि ये ऑक्सीजन का वियोग हो रहा है O2 का, हाँ O का वियोग, और इस O2 का वियोग हो रहा है तो हम कह सकते हैं कि जिसमें ऑक्सीजन का वियोग होता है वो क्या कहलाता है? अवकरण, मतलब अपचयन कहलाता है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है? अपचयन हो रहा है। हमने यहाँ बोला है कि हाइड्रोजन का वियोग होगा फिर भी वो क्या कहलाएगा? ऑक्सीकरण। ऑक्सीजन का, सॉरी, हाइड्रोजन का क्या होना चाहिए? वियोग। अगर हाइड्रोजन का वियोग हो रहा है तो हम उसको क्या बोलेंगे?
ऑक्सीकरण।
ऑक्सीकरण। और जब हाइड्रोजन का संयोग हो तो उसको क्या बोलेंगे?
अपकरण।
अवकरण। तो इसकी अगर एग्जांपल तुम देखो, अगर इसकी एग्जांपल देखो तो इसका भी तुम देख सकते हो। जैसे मान लो कि हमारे पास एक अभिक्रिया है, इसको समझते हैं। जैसे मेरे पास कॉपर ऑक्साइड है और इसके साथ हमने मिलाया है और हाइड्रोजन को, ठीक है। तो हाइड्रोजन को मिलाए हैं तो इससे देखो कि ये रिएक्शन करके बनाता क्या है। तो अगर इन भाई साहब को देखें तो ये रिएक्शन करके बनाता है कॉपर प्लस जल, कॉपर प्लस जल। अब यहाँ क्या हो रहा है कि जो ऑक्सीजन कॉपर के साथ था वो अब निकल करके हट कर करके हाइड्रोजन के साथ मिल रहा है। मतलब यहाँ हम कह सकते हैं कि हाइड्रोजन का ऑक्सीजन में संयोग हो रहा है, हाइड्रोजन का इस ऑक्सीजन के साथ क्या हो रहा है? संयोग हो रहा है। लेकिन यहाँ से ऑक्सीजन का क्या हो रहा है? वियोग हो रहा है। अब जरा इस बात को यहाँ गौर करो तो जिसमें ऑक्सीजन का वियोग हो, जिसमें ऑक्सीजन का वियोग हो, तो यहाँ तुम देख सकते हो कि यहाँ से कॉपर के साथ ऑक्सीजन का क्या हो रहा है? वियोग हो रहा है। हाँ, अगर देखो O2 का, O2 का वियोग, और तुमको पता है अच्छी तरह से कि जिसमें ऑक्सीजन का वियोग होता है उसको क्या बोलते हैं? अपचयन। जिसको क्या बोलते हैं? अपचयन, यानी अपकारक, सॉरी अवकरण, अवकरण। तो इसको हम क्या बोलेंगे? अवकरण। मानो कि ये हो गया तुम्हारा अपचयन ना, ये तुम्हारा हो गया अपचयन। अब जरा सोचो कि अब ये हाइड्रोजन क्या कर रहा है और इसको बुला रहा है, तुम मेरे पास आओ, उधर से हटो, बीस रुपया देता है हम तुमको तीस रुपया देंगे। अब बेचारा प्रलोभन में पड़ गया और इस कॉपर के साथ छोड़ करके देखो यहाँ गठबंधन की सरकार बना लिया है जल के साथ, नहीं है। और जब जल के साथ बनाया है तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पास इस हाइड्रोजन का संयोग हो रहा है किसके साथ? इस ऑक्सीजन के साथ। और जहां पास हाइड्रोजन का संयोग होता है और ऑक्सीजन का वियोग होता है तो यहाँ समझ सकते हो कि यहाँ से ऑक्सीजन का वियोग हो रहा है, मतलब इसके साथ जा रहा है और जा करके जुड़ के इसके साथ रहा है, तो जिसके साथ जुड़ रहा है तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पास क्या हो रहा है, उपचयन, मानो ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण। और ऑक्सीकरण होने का कारण है कि यहाँ पास O2 का क्या हो रहा है, संयोग हो रहा है, O2 का संयोग। और जब O2 का संयोग होता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, O2 का संयोग होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, उपचयन, यानी कि ऑक्सीकरण। तो ऑक्सीकरण हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो ये भी किसका उदाहरण है, Redox अभिक्रिया का। क्योंकि देखो इसमें भी है दोनों के दोनों एकदम एक साथ हो रहा है, एक तरफ अपचयन दूसरी तरफ ऑक्सीकरण, तो दोनों जब साथ साथ होता है तो इसको क्या नाम है, Redox अभिक्रिया। तो ये भी किसका उदाहरण है, Redox अभिक्रिया का। ठीक है, अब इसमें एक चीज होता है जो सबसे इंपॉर्टेंट, वो बच्चों को समझ में नहीं आता है, उसको लोग बहुत बहुत अचिंदा पचिंदा बना देता है। और वो होता क्या है हम समझाते हैं। एक होता है ऑक्सीकारक, ऑक्सीकारक, और एक होता है अपचायक। ये देखो यहां पास जिसका ऑक्सीकरण हो रहा है वो क्या कर रहा है, <clears throat> उसमें जा करके जुट रहा है। समझना इस बात को, जिसका ऑक्सीकरण हो रहा है, यहां से समझो कि जिसका ऑक्सीकरण हो रहा है तो ऑक्सीकरण उसका होता है जिसमें क्या हो रहा है, जो ऑक्सीजन का संयोग। तो इसमें तुमको एक बात याद रखना कि जो ऑक्सीकरण कराता है, ठीक है, जो ऑक्सीकरण कराता है उसको हम लोग बोलते हैं ऑक्सीकारक। फिर से एक बार, जो ऑक्सीकरण कराता है उसको क्या बोलते हैं, ऑक्सीकारक। तो यहां पर देखो तो कि ऑक्सीकरण कराने का काम कौन कर रहा है, ऑक्सीजन, क्योंकि ऑक्सीजन नहीं इसके साथ जुड़ता और ना ही इस मैग्नीशियम का मैग्नीशियम ऑक्साइड में ऑक्सीकरण होता, होता नहीं होता। तो अगर ऑक्सीकरण कराने के जो काम कर रहा है वो ऑक्सीजन है, तो जो ऑक्सीकरण कराने का काम करता है उसको बोला जाता है ऑक्सीकारक। उसको क्या बोलेंगे, ऑक्सीकारक। तो यहां से तुम देखोगे तो इस ऑक्सीजन का, इस ऑक्सीजन का क्या काम है, ऑक्सीकारक, ऑक्सीकारक।
कारक। इस ऑक्सीजन को हम लोग बोलेंगे ऑक्सीकारक। जो कि यहाँ समझो कि यहाँ ऑक्सीजन क्या है, अपचयन कर रहा है, लेकिन इसका नाम क्या है, ऑक्सीकारक है। जबकि ऑक्सीकरण कहाँ हो रहा है, मैग्नीशियम में हो रहा है, मैग्नीशियम का मैग्नीशियम ऑक्साइड में हो रहा है, लेकिन इसका नाम ऑक्सीकारक नहीं होगा, क्योंकि जो करवाता है, जो करवाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑक्सीकारक। तो यहाँ करवा कौन रहा है, तो करवा रहा है वो मैग्नीशियम। तो अगर ऑक्सीजन करवा रहा है तो इस ऑक्सीजन का क्या हो रहा है, सॉरी ऑक्सीजन करवा रहा है तो इस ऑक्सीजन को क्या बोलेंगे, ऑक्सीकारक। ठीक है, अब इसी तरह से यहाँ देखो कि यहाँ पास तुम देख सकते हो तो यहाँ पास ऑक्सीजन जो है किसी में जा करके क्या हो रहा है, जुट रहा है, लेकिन यहाँ से देखो तो दो ऑक्सीजन में से एक ऑक्सीजन जो है वो हट रहा है, अपनी जगह से हट रहा है। तो अपनी जगह से हट रहा है तो इसको हटाने का काम कौन कर रहा है, ये मैग्नीशियम कर रहा है। मैग्नीशियम ही ना होगा जो बुला रहा होगा कि आओ मेरे पास तुम। तो अगर वो बुला रहा है तो जो बुला रहा है उसको बोलेंगे अपचायक। ठीक है, तो यहाँ पर देखो तो ये क्या हो रहा है, इस मैग्नीशियम का, मैग्नीशियम बुला रहा है किसको, ऑक्सीजन को। मतलब इस मैग्नीशियम के कारण इस ऑक्सीजन का क्या हो रहा है, अपचयन। तो जिसके कारण होता है वो कहलाता है अपचायक। तो किसके कारण हो रहा है, मैग्नीशियम के कारण। तो यहाँ पास ये मैग्नीशियम जो होगा इसको हम लोग क्या बोलेंगे, अपचायक, अपचायक। ठीक है, फिर से एक बार समझ लो कि जिसके कारण अपचयन होता है उसको बोलते हैं अपचायक, जिसके कारण ऑक्सीकरण होता है उसको बोलते हैं, हाँ नहीं, जिसके कारण ऑक्सीकरण होता है उसको बोलते हैं हम लोग ये ऑक्सीकारक। तो यहाँ ऑक्सीकरण किसके कारण हो रहा है, ऑक्सीजन के कारण। तो ऑक्सीजन यहाँ क्या कहलाएगा, ऑक्सीकारक कहलाएगा। ठीक है, तो यहाँ हम कह सकते हैं एक मोटा मोटी बात में कि जिसका ऑक्सीकारक होता है, जिस सॉरी ऑक्सीकारक उसको कहते हैं जिसके कारण जिसका ऑक्सीकरण हो। मतलब सीधा अगर हम लिखें इसको तो हम लिख सकते हैं कि ऑक्सीकारक उसको कहते हैं जिसके कारण, अपचायक किसको कहेंगे, तो जिसके कारण अपचयन होता है। देखो एक चीज और इसमें समझना, और वो है क्या, वो हम समझाते हैं। यहाँ पर जैसे अभी देखा क्या है कि ऑक्सीकारक वह कहलाता है जिसके कारण ऑक्सीकरण होता है, नहीं तो यहाँ देखो कि यहाँ अगर देखें तो जो ऑक्सीकरण हो रहा है वो ऑक्सीकरण मैग्नीशियम का हो रहा है, किसके कारण, इस ऑक्सीजन के कारण। तो अगर इस ऑक्सीजन के कारण मैग्नीशियम का ऑक्सीकरण हो रहा है तो जिसके कारण होता है उसको क्या बोलते हैं, ऑक्सीकारक। तो यहाँ पर इस ऑक्सीजन के कारण हो रहा है तो यहाँ पर ये ऑक्सीजन क्या कहलाएगा, ऑक्सीकारक कहलाएगा, ये ऑक्सीजन ऑक्सीकरण कहलाएगा। लेकिन रियल में हो क्या रहा है? ऑक्सीजन का अपचयन। तो एक मोटा मोटी बात है अगर हम करें तो एक मोटे तौर पे हम लोग समझ सकते हैं कि जिसका ऑक्सीकरण होता है वो तुमको अपचायक कहलाता है, और जिसका अपचयन होता है वो ऑक्सीकारक कहलाता है। तो सिंपली तो है, देखो तो कि यहाँ अपचयन हो रहा है ऑक्सीजन का, तो ऑक्सीजन क्या कहलाएगा? ऑक्सीकारक। मैग्नीशियम का क्या हो रहा है? ऑक्सीकरण। मैग्नीशियम क्या कहलाएगा? अपचायक, अपचायक। तो यहाँ पास मैग्नीशियम जो है वो क्या कहलाएगा? हाँ, अपचायक। Mg तुम्हारा हो जाएगा अपचायक। और एक चीज और यहाँ पास थोड़ा सा समझना कि इसमें तुम देखो जिसके साथ ऑक्सीजन का संयोग होता है वो तुमको क्या होता है? उपचयित होता है। जिसके साथ ऑक्सीजन का संयोग हो, तो यहां तुम देखो इस रिएक्शन में तो ऑक्सीजन का संयोग H2 के साथ हो रहा है, तो यहाँ H2 जो है वो तुमको उपचयित हो रहा है। इसको हम क्या बोलेंगे? उपचयित, उपचयित। यहां पास H2 क्या हो रहा है? उपचयित हो रहा है। यहां हम लिख सकते हैं कि H2 का या H2 उपचयित हो रहा है, उपचयित हो रहा है। और जिस ऑक्सीजन का वियोग होता है वो क्या होता है? अपचयित होता है। वो क्या होगा? अपचयित। तो यहां हम देख सकते हैं कि ऑक्सीजन का वियोग किससे हो रहा है? कार्बन के साथ। तो अगर इसका, सॉरी कार्बन नहीं, कॉपर, कॉपर से क्या हो रहा है? ऑक्सीजन का वियोग हो रहा है। तो हम लिख सकते हैं कि CuO से, CuO से O का वियोग, तो O का वियोग हो रहा है यानी कॉपर से, तो कॉपर यहाँ क्या हो रहा है? ये कॉपर, यानी कि हम लिख सकते हैं कि Cu क्या हो रहा है? अपचयित हो रहा है, अपचयित। ठीक है, जैसे इसका देखो इसमें कुछ है नहीं, खाली यहां से निकाल करके यहां घुस रहा है। नहीं देखते हो, अगर शादी होता है तो बेस्ट एग्जांपल है ये जो है ना, ये सब चीजें केमिस्ट्री से ही बना है। जैसे शादी होता है तो जहां शादी, जहां से लड़की जाती है वहां के लिए वो बेटी होती है, नहीं, लेकिन जहां जाती है वहां लोग बहू बुलाता है उसको, नहीं पुतो है मेरा। अब सोचो तो कि यहाँ तुम देखो यहाँ हो क्या रहा है, ऑक्सीजन निकल रहा है, तो ऑक्सीजन निकल रहा है किसके साथ से? कॉपर के साथ से। तो कॉपर क्या हो रहा है? अपचयित हो रहा है। यहाँ पर देखो जुड़ रहा है किसके साथ जाकर के, अरे कहीं से निकलेगा तो किसी न किसी के यहाँ जाएगा ना, तो ये जा रहा है एच टू के यहाँ, एच के यहाँ, तो एच यहाँ क्या कहला जाएगा? उपचयित हो रहा है, मतलब एच का क्या हो रहा है? उपचयित हो रहा है। तो वही कहानी है, है तो एक ही चीज नहीं, अरे यहाँ भी लड़की है वहां जाने के बाद लड़का हो जाएगा, ऐसा नहीं है, लेकिन सिर्फ क्या होता है उसका नाम चेंज हो जाता है, एक जगह बेटी तो एक जगह बहू, तो ये चीजें होती है। और ये पूरा का पूरा केमिस्ट्री से लिया जाता है। इसको तुम अब राइट कर लो।